आज माघ कृष्ण चतुर्थी सोमवार 29 JANUARY 2024 है।
नमामि यमुनामहं सकलसिद्धिहेतुं मुदा। मुरारिपदपङ्कज स्फुरदमन्दरेणुत्कटा।
जय श्री कृष्ण। आप देख रहे हैं Divya Shankhnaad. मैं भाविका जोशी आप सभी का स्वागत करती हूँ।
प्रभु Shrinathji के आज के दर्शन करने से पहले आइए एक विशेष दर्शन और कर लेते हैं। निकुंज नायक प्रभु Shrinathji स्वरूपा श्री ध्वजा जी का हैदराबाद में भव्य 56 भोग मनोरथ के ये दर्शन है। संदर्भ यह है कि त्रिदिवसीय आनंद उत्सव का कल 28 JANUARY 2024 को हैदराबाद में भव्य समापन हुआ। यह उल्लेखनीय है कि Shrinathji मंदिर के तिलकाय श्री राकेश जी महाराज की आज्ञा से प्रभु अपने निज जीवों को कृतार्थ करने हेतु दक्षिण की यात्रा में प्रवासरत हैं। इसी कड़ी में यह त्रिदिवसीय आनंद उत्सव हैदराबाद में मनाया गया था, जहां पर तिलकायत श्री सपरिवार विराजमान रहे। आप जब भी प्रभु Shrinathji के दर्शन करने आते हैं तो Shrinathji मंदिर में किसी से भी जानकारी प्राप्त कर ध्वजा जी के दर्शन कर सकते हैं, जिसके लिए विशेष व्यवस्था मंदिर मंडल द्वारा की गई है। यहाँ पर आप ध्वजा जी को इत्र एवं भोग की सेवा भी कर सकते हैं। जय श्री कृष्ण।
आइए Pushtimarg की प्रधान पीठ Nathdwara स्थित Shrinathji मंदिर से आज के श्रृंगार, राग व भोग सेवा सहित प्रभु के दर्शन करते हैं।
प्रभु श्रीनाथजी की सेवा प्रणालिका के अनुसार शीतकाल में प्रभु को दोहरे एवं तिहरे वस्त्र भी धराए जाते हैं। इसी क्रम में प्रभु को आज शीतकाल में धराए जाने वाले विशेष दोहरे वस्त्र अंगीकार करवाए गए हैं। इसी भावना से मंगला में भी दोहरे गद्दल धराए जा रहे हैं।
बहुत प्रसन्न भये पिय प्यारी, बहुत प्रसन्न भये पिय प्यारी। तोड़ी।
विनम्र भाव से प्रभु श्री जी के श्री चरणों में दंडवत करते हुए दर्शन प्रारंभ करते हैं। श्री चरणों में प्रभु के आज केसरी रंग के साटन के मोजाजी धराए हुए हैं। केसरी रंग के इन मोजाजी पर लाल रंग के फोंदना लगे हुए हैं। इनके साथ ही आभरण से मिलवा, नूपुर एवं पेंजनिया धराए हुए हैं। और प्रभु के मुखारविंद के दर्शन करें तो श्री मस्तक पर प्रभु ने तिलक, चिबुक पर हीरा एवं नकवेसर धराए हुए हैं। अपनी मंद मुस्कान से सभी को सम्मोहित करते हुए अधखुले नेत्रों से कृपा दृष्टि डालते हुए प्रभु अपने भक्तों को किन रूपों में धारण किए हुए हैं, आइए दर्शन करें। श्री जी के पार्श्व भाग में आज शीतकाल की केसरी रंग की पिछवाई सजाई हुई है। आज की इस पिछवाई की विशेषता यह है कि वस्त्रों के अनुरूप इस पर मेघश्याम रंग का हाशिया बना हुआ है। पिछवाई के अलावा अन्य साज के रूप में गादी, तकिया एवं स्वर्ण की रत्न जड़ित चरण चौकी पधराई हुई है, जिन पर सफेद बिछावट की हुई है। इनके साथ खंडपाट पर पिछवाई जैसे ही केसरी वस्त्र सजाए हुए हैं। दो स्वर्ण जड़ित पड़घाजी भी पधराए हुए हैं, जिनमें से एक पर बंटा जी एवं दूसरे पर झारी जी पधराई हुई हैं।
शीतकाल होने के कारण प्रभु के समक्ष अंगीठी पधराई हुई है तो धरती पर लाल रंग की तेह बिछाई हुई है। चर्वित तांबुल की सेवा के तहत प्रभु के समक्ष चांदी की दृष्टि जी पधराई हुई है। श्री जी को आज अंगीकार करवाए गए वस्त्रों के दर्शन करें तो आज प्रभु को दोहरे वस्त्र धराए गए हैं। ये वस्त्र मेघश्याम एवं केसरी दरियाई वस्त्र से सिद्ध किए हुए हैं। सुनहरी जरी की किनारी से सजे इन वस्त्रों में सूथन मेघश्याम रंग का धराया हुआ है। चाकदार वागा प्रभु को आज मेघश्याम रंग के ऊपर एवं केसरी रंग के नीचे धराए हुए हैं। चोली प्रभु को आज मेघश्याम रंग की धराई हुई है। आज धराए गए श्रृंगार एवं आभरणों के दर्शन करें तो प्रभु को आज छोटा अर्थात कमर तक का हल्का श्रृंगार धराया हुआ है, जिसमें कंठहार, बाजूबंद, पौची, हस्त सांखला, कड़े, मुद्रिकाएं आदि सभी आभरण मोतियों के धराए हैं। श्री मस्तक के श्रृंगारों के दर्शन करें तो आज प्रभु को फेंटा का साज धराया है, जिसमें मेघश्याम रंग के केसरी खिड़की वाले फेंटा के ऊपर सिरपेच धराया हुआ है तो मेघश्याम रंग की रेशम की बीच की चंद्रिका धराई हुई है। इसके साथ दोहरा कतरा भी धराया हुआ है और बाईं ओर शीश फूल तो धराए हुए ही हैं। श्री कर्ण में प्रभु को आज लोलक बिंदी लड़ वाले कर्ण फूल धराए हुए हैं। यह प्रभु श्री जी की शीतकाल की वस्त्रों की विशेष सेवा है, जिसके तहत मंगला में तिहरे गद्दल और श्रृंगार समय से दोहरे वस्त्र धराए जाते हैं। आज विशेष रूप से प्रभु को कमलमाला भी धराई जाती है। फूल घर की सेवा के तहत प्रभु श्री जी को आज श्वेत, पीले एवं लाल रंग के पुष्पों की रंग बिरंगी फूल पत्तियों की कलात्मक थाग वाली दो माला जी धराई हुई हैं। श्री हस्त में प्रभु को आज स्वर्ण से सिद्ध किए हुए वेणु जी एवं कटी पर भी ऐसे ही वैत्र जी धराए हुए हैं। खेल के साज में प्रभु के समक्ष आज पटकेसरी व गोटी चांदी की बाघ बकरी वाली पधराई जाती हैं। इन मनमोहक रूपों में भक्तों को धारण किए हुए प्रभु श्री जी को नित्यवत आरसी से दर्शन कराए जा रहे हैं। राग सेवा में मंगला में आज पायन परत मुरार, राजभोग में ठाडोरी खीरक माई कोन को, आरती में कदम्ब चढ़ कान्ह बुलावत गैया, शयन में डगर चल गोवर्धन की, मान के पद में चढ़ बड़ बिडर गई रियाली, पोड़वे में रंग महल सुखदाई कीर्तनों का गायन किया गया है। श्री जी सेवा का अन्य सभी क्रम नित्य अनुसार ही हो रहा है, जिसमें भोग सेवा के तहत प्रभु को मंगला, राजभोग, संध्या आरती एवं शयन भोग में विविध प्रकार की सामग्रियों का भोग अरोगाया जा रहा है। वहीं पानघर की सेवा के तहत तांबूल बीड़ा अरोगाए जाते हैं। मंगला, राजभोग एवं संध्या आरती दर्शनों में प्रभु की आरती उतारी जाती है। शीतकाल की सेवा के तहत प्रभु को विशिष्ट सामग्रियां भी अरोगाई जा रही हैं, जिनमें उल्लेखनीय रूप से सौभाग्य सोंठ की सामग्री शामिल है। तिलकाय श्री के सानिध्य में प्रभु श्री जी की अष्टयाम सेवा निरंतर जारी है और सभी दर्शन सुखेन हो रहे हैं। जय श्री कृष्ण।
अब देश विदेश की Pushtimarg हवेलियों से भाव कीर्तन के साथ दर्शन करते हैं।
बहुत प्रसन्न भये पिय प्यारी, बहुत प्रसन्न भये पिय प्यारी। टोड़ी राग वेणुधर गायो, टोड़ी राग वेणुधर गायो, बहुत प्रसन्न भये पिय प्यारी। सुर संगीत बंधान मधुर स्वर, सुर संगीत बंधान मधुर स्वर, ऐसो अद्भुत भेद बनायो, ऐसो अद्भुत भेद बनायो, बहुत प्रसन्न भये प्रिय प्यारी। बीन तरंग उपजत नाना रंग, प्रतिछिन और सो और मिलायो। चतुर्भुज दास स्वामिनी गुण निधे, चतुर्भुज दास स्वामिनी गुण निधे, रसिक राय गिरिधर रिझायो, रसिक राय गिरिधर रिझायो, बहुत प्रसन्न भये प्रिय प्यारी। तोड़ी राग वेणु धर गायो, बहुत प्रसन्न भये प्रिय प्यारी। तोड़ी राग वेणु धर गायो, बहुत प्रसन्न भये प्रिय प्यारी। प्रीत कुमार प्रीत कुमार जान्यो प्रीत को मरम जान्यो प्रीत को मरम। मुख की जिय की और मुख की जिय की और पायो है, पायो है तिहारो बरा प्रीत को मरम जान्यो प्रीत को मरम। ऐसी है जो कौन बाल जीना रस बस करले ने जानियत हिया के नरा जानियत हिया के नरा।
आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे। तब तक के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।